तो हेलो दोस्तों, आज की एक और नई वीडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बताने वाले हैं, आपको हमने पिछली वीडियो में बताया था कि अगर आपके 1000 सब्सक्राइबर कंप्लीट हैं और 4000 घंटा वॉच टाइम से ऊपर है तो आप अपने चैनल को Monetize इनेबल करने के लिए रिक्वेस्ट कैसे सेंड कर सकते हैं। अगर आपने वह वीडियो नहीं देखी है, अगर आप उस वीडियो को देखना चाहते हैं तो ऊपर आई बटन में इसकी लिंक मिल जाएगी या आपको Description में भी इसकी लिंक मिल जाएगी। तो दोस्तों, आप उसे भी देख सकते हैं। आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि जो हमने रिक्वेस्ट सेंड की थी उसका क्या रिजल्ट आया है, हमारा चैनल Monetize हुआ या नहीं हुआ, यह सब आपको इस वीडियो में देखने को मिलेगा। तो दोस्तों, टाइम ना गंवाते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, हम अपने मोबाइल में एक ब्राउज़र ओपन कर लेते हैं जिसमें हमें यूट्यूब स्टूडियो ओपन करना है। हम अपने एक ब्राउज़र में यूट्यूब स्टूडियो ओपन कर लेते हैं और इसे डेस्कटॉप साइट में सिलेक्ट कर लेते हैं। यह देखिए, थोड़ी देर लोडिंग हो जाने के बाद हमें अपने चैनल वाले आइकन पर क्लिक करना है। वहाँ पर यह देखिए, अब आपको यूट्यूब स्टूडियो वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। थोड़ी देर पेज लोडिंग लेगा तो आपका यूट्यूब स्टूडियो ओपन हो जाएगा। दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। दोस्तों, अभी पेज थोड़ा लोडिंग ले रहा है। यह देखिए, हमारा यूट्यूब स्टूडियो ओपन ओपन हो चुका है। अब हमें मोनेटाइजेशन वाले सेक्शन पर क्लिक करना है। यह देखिए, अब हमारे सामने मोनेटाइजेशन वाला पेज खुल जाएगा। आप देख देख सकते हैं, सबसे ऊपर ही आपको दिख जाएगा your channel was not accept for monetization. दोस्तों, हमारा चैनल Monetization के लिए एक्सेप्ट नहीं हुआ है और ये आपको नंबर एक दिख जाएगा रिव्यू our feedback. जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हैं तो आपको नीचे सब कुछ दिखा दिखाई देगा कि आपको इस चैनल पर क्या करना चाहिए था और क्या नहीं करना चाहिए था। दोस्तों, आप भी इसे पढ़ सकते हैं कि आपको क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए अगर आपको अपना मोनेटाइजेशन इनेबल करवाना है तो। दोस्तों, इससे नीचे आपको नंबर दो वाला ऑप्शन दिख जाएगा। आप देख सकते हैं इस पर लिख रहा है edit your channel and re reapply for monetization. दोस्तों, हम अपने चैनल को एडिट कर सकते हैं, जो कि हमारी जो वीडियो हैं, जो गलती थी, हम उन्हें डिलीट कर सकते हैं और अपने मोनेटाइजेशन के लिए दोबारा से रिक्वेस्ट सेंड कर सकते हैं। रिक्वेस्ट हम एक महीने के बाद सेंड कर सकते हैं। तो दोस्तों, आज की वीडियो में हमने आपको बताया कि हमारा चैनल Monetize हुआ या नहीं। दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।